Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं स्कोप फाउंडेशन और राजीव गांधी फाउंडेशन।
Eyeway Yeh Hai Roshni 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 का कारवां।
रोशनी जो करती है अंधेरे को दूर।
रोशनी जो लाती है दिल में नूर।
रोशनी जो दिखाती है रास्ता।
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
रोशनी का कारवां के हमसफर साथियों को सलाम, नमस्ते।
हम दोनों की तरफ़ से, यानी मैं, अरशद इकबाल।
और मैं सलीमा रजा हाजिर हैं एक और एपिसोड के साथ जिसमें होंगे हमेशा की तरह न्यूज़, व्यूज़ एंड एडवाइस।
नहीं नहीं, सबसे पहले तो एक प्रश्न होगा, वो ये है कि भाई आपकी आवाज़ को क्या हुआ?
अरे अरशद, क्या बताएँ? भाई, बहुत बुरा हाल है, लेकिन तुम्हें तो पता है ना कि हम अपने लिसनर्स को बहुत प्यार करते हैं और इसलिए हमने ये सोचा कि हम दोनों का यहाँ आना ज़रूरी है। आवाज़ का क्या है? ज़रा सी बेसुरी ही सही।
<laughs> भाई, हम तो ये साथ में जोड़ना चाहेंगे कि न्यूज़, व्यूज़ और एडवाइस के अलावा कुछ दिलचस्प कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं जो हमारे लिसनर्स की तरफ़ से आती हैं।
अच्छा अरशद, पहले तुम एक बात बताओ कि रेनबो यानी कि इंद्रधनुष, है ना?
जी। हाँ हाँ। जी हाँ।
इसको बनाने के लिए क्या दरकार होता है?
बारिश और धूप दोनों ही
बिल्कुल सही। और अपनी ज़िंदगी को रंगीन यानी खूबसूरत बनाने के लिए क्या दरकार होता है? दुख और सुख दोनों, क्योंकि खुशी हमें उत्साह देती है और दुख दर्द के नाजुक जज्बात के तारों को छेड़ता है।
है सबसे मधुर वो गीत जिन्हें हम दर्द के सुर में गाते हैं। याद है ना आपको वो गीत?
हाँ हाँ बिल्कुल।
मुझे याद नहीं है क्योंकि मैं पैदा भी नहीं हुआ था उस वक्त।
ओह <laughs> ये आपको बताना चाह रहे हैं कि ये भी बहुत नन्हे बच्चे हैं। खैर, इसीलिए रोशनी का कारवां में हम अपने साथियों की ज़िंदगी की दुश्वारियों का ज़िक्र करते हैं साथियों, और साथ ही उनसे टकराने और काबू पाने के उपाय भी बताते हैं।
भाई, आनंदन तमिलनाडु के एक मिठाई बनाने के कारखाने में काम करते हैं और जब उन्होंने एक दृष्टिहीन आदमी को ठोकर खाकर गड्ढे में गिरते हुए देखा तो उन्हें बहुत बुरा लगा। बस आनंदन ने इस भावना से इंस्पायर होकर एक ऐसा केन, एक ऐसी छड़ी की का इजाद किया जिसे पकड़ने वाले को सामने आई किसी अड़चन से आगाही मिल जाती है, उसे पता चल जाता है कि सामने कौन सी अड़चन आने वाली है।
जी हाँ, ये invention powered by two battery cells and three foot aerial सामने आई किसी भी अड़चन यानी ऑब्स्टिकल को महसूस करते ही वाइब्रेट करने लगता है। ऐसा है अरशद कि लोन्स की मदद से आनंदन इस प्रोडक्ट को खुद मार्केट करने की कोशिश में लगे हुए हैं।
सलीमा, ये जॉर्ज बड़े बेताब दिख रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ जानती हूँ इंटरव्यू सेगमेंट का टाइम जो आ गया है।
<laughs> हमारे इंटरव्यू सेगमेंट में आज जॉर्ज अब्राहम बात कर रहे हैं विलियम रोलैंड से, जो साउथ अफ्रीका में आ, से हैं और वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन के प्रेसिडेंट हैं। छोटी सी उम्र में ही एक शूटिंग के हादसे में अपनी आँखें गंवा बैठे, लेकिन ज़िंदगी की बागडोर को विलियम बड़ी चुस्ती और मजबूती से थामे हुए हैं। पढ़ाई जारी रखी उन्होंने और डिसेबिलिटी राइट्स में बहुत काम किया। अपने काम के बारे में बता रहे हैं विलियम रोलैंड।
नमस्कार डॉक्टर रोलैंड। शुरू में आप बताइए ये World Blind Union what is World Blind Union और उसके मुख्य उद्देश्य क्या है?
The World Blind Union was founded in 1984 as a merger between the World Council for the Welfare of the Blind and the International Federation of the Blind. But it has become over the past 21 years really an organization of blind people speaking for the blind people of the world. We've got 176 member countries. Our objective would be for all countries to be represented. We are organized into six regions.
तो वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन का स्थापना हुआ सन चौरासी में। एक सौ छिहत्तर मेंबर्स हैं और ये छः क्षेत्रों में बांटा हुआ है। वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन दृष्टिहीन लोगों से का एक समूह है जो दृष्टिहीन लोगों के लिए काम करता है। तो रोलैंड जी, आप हमारे सुनने वालों को ये बताइए कि वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन के मुख्य कार्यक्रम क्या है? What are the main activities of World Blind Union?
First of all, it is the organizer of a world movement of blind people. We have to be activists, advocates on our own behalf. Secondly, I think, is to define the issues, to consult, debate, refine the thinking that blind people have about blindness and about the issues that are of importance to us. We are a development agency in that um, we have programs to train people in the management of the regional organizations, the national organizations, and we're also a human rights body.
तो आप विश्व स्तर पर दृष्टिहीन लोगों को संगठित करते हैं, उनके मुद्दों को सामने लाते हैं, जागृति फैलाते हैं और आप बेसिकली एक मानव अधिकार संस्था है जो विश्व भर में काम करते हैं। तो अगला सवाल doctor Roland, World Blind Union और भारत का क्या संबंध है और इसमें भारत का रोल क्या है?
At the United Nations right now, we are negotiating for an international disability convention, a convention that will be a human rights instrument that is binding.
Now that means that governments will have an obligation to implement the measures advocated in that convention and to report on those measures. So that could be a practical way in which a country like India, or like South Africa, which is my own country, relates to the international community. And I'd like to say that there are Indian blind people that are highly respected in the ranks of the World Blind Union. I'm thinking of uh, Mr. Kaul, Mr. Mittal, Dr. Vyas, uh, Anuradha Mohit. These are people who participate in our committee work, um, who contribute to our thinking, and whose opinions are highly valued. And I'd like to say that a country that opens it, its window on the world usually has a better record of services, of the inclusion of blind people in their communities.
आज के तारीख में वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन विश्व स्तर पर अनेक संगठन के साथ विकलांगता के, विकलांग लोगों के अधिकारों के बारे में बातें कर रहे हैं, जैसे कि यूनाइटेड नेशंस पे आजकल convention of rights for the disable के बारे में विचार हो रहे हैं। और जो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर फैसले होते हैं, विकलांग अधिकार के बारे में जो निर्णय लिया जाता है वो मेंबर कंट्रीज़ पे भी लागू होता है। और इससे भारत जो वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन के मेंबर हैं, भारत के लिए फ़ायदा होते हैं। और इसके साथ साथ जैसे मिस्टर कौल है, मिस्टर व्यास हैं, मिस्टर मित्तल हैं अनुराधा मोहित जी हैं, ये सब वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन में रिस्पेक्टेड मेंबर्स हैं और वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन लेवल पर काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया हुआ है। तो रोलैंड जी, अगला सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आ, आज के दुनिया में लोग बात कर रहे हैं एक समावेशिक समाज के बारे में, एक समावेशिक समूह के बारे में। तो 25 साल के बाद अगर विकलांग लोग समाज में समावेशित हो जाते हैं तो वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन जैसे संस्थाओं का क्या रोल होगा उस वक्त?
I think that according to social movement theory, if you constitute yourself as a movement, the purpose at some point should be fulfilled and your mission is complete and you no longer have the importance or the role to play that you had. So that I think an organization will, from time to time, have to reinvent itself. What that reinvention will look like 20, 30 years from now, I don't know. But what I do know is that right now, we have reconstituted ourselves as a human rights organization. We've come from a social model of disability and of blindness. It's now a rights-based approach. And for the time being, maybe for the next 10 or 20 years, that is going to be the focus. I dare say at some point there will be need to rethink our strategy, our philosophy, our position, our role.
But I, I would suspect that uh, there will be a permanent role for the World Blind Union.
Doctor Roland कहते हैं कि वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन शुरुआत हुआ था समाज सेवा के साथ, आज की तारीख में मानवाधिकार और तीस साल बाद पता नहीं क्या होगा, समाज का परिस्थिति क्या होगा, किसी को मालूम नहीं। पर यह ज़रूर मालूम है कि बदलते समय के साथ साथ वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन का भी जो रोल है, उद्देश्य है, बदलते रहेंगे। अच्छा डॉक्टर रोलैंड, अगला सवाल आपसे पूछेंगे। क्रॉस डिसेबिलिटी यानी कि अलग अलग डिसेबिलिटी के साथ साथ काम करने में, करने का जो आज की प्रक्रिया है कई क्षेत्रों में, आपके राय इस बारे में क्या है?
First of all, I have to say that the World Blind Union is opposed to cross-disability approach. Um, blind people are disadvantaged in the cross-disability structures. They tend to focus on physical access and um, environmental design issues like that. They are important issues, but blind people have particular demands, particular uh, aspirations, and those are best articulated by an organization of blind people. Now, this does not mean a lack of collaboration. There will be times at the national level, at the regional level, and certainly at the international level, where by joining forces in the disability sector, we can achieve more, as we are doing right now at the United Nations in negotiating a disability convention.
तो डॉक्टर रोलैंड, आप क्रॉस डिसेबिलिटी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा विश्वास नहीं करते हैं। हालाँकि आप मानते हैं कि कुछ मुद्दे ऐसे हैं जहाँ पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर सारे विकलांग लोग एक साथ काम कर सकते हैं। तो आखिरी सवाल, आप भारतीय युवा पीढ़ी जो आज के जो दृष्टिहीन लोग हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
My advice to any blind person is to work as hard as they can at their education, to take their education as far as they can, because that is the best chance of opportunity. Education, learning, gaining knowledge is the key to your future life.
जी हाँ, बेशक विलियम का कहना सच है। शिक्षा ही हमारे भविष्य के ताले की चाबी है। Education is the ability to meet life's situations. अपनी पुरअसर आवाज के साथ ओमपुरी फिर हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं।
आज किसका परिचय करा रहे हैं ओम जी?
रविंद्र जैन का। दोस्तों, इनकी कई अवार्ड विनिंग कॉम्पोजिशंस आपने सुनी हैं, गुनगुनाई हैं, अरशद तुमने भी सुनी होंगी, ये इतने पुराने नहीं हैं।
गा के सुनाऊं?
<laughs> नहीं नहीं। <laughs> अच्छा सुनिए, पता नहीं आप ये जानते हैं कि नहीं कि रविंद्र जैन जी जन्म से ही दृष्टिहीन हैं।
अलीगढ़ में जन्मे संगीतकार रविंद्र जैन का नाम तो आपने सुना ही होगा। जन्म से ही दृष्टिहीन रविंद्र जैन की रग रग में संगीत बसा है। बॉलीवुड में वे संगीत के मसीहा माने जाते हैं। उनके करियर में दृष्टिदोष कभी आड़े नहीं आया। प्रयाग संगीत समिति से संगीत प्रभाकर, रविंद्र जैन ने कवि, गीतकार, संगीतकार हर रंग में रंग जमाया है। 25 साल के फिल्मी करियर में उन्होंने लता जी से लेकर रफी साहब और आज के हर जाने माने फिल्मकार के साथ काम किया है। उनके संगीत का जादू हमने चोर मचाए शोर, गीत गाता चल जैसी फ़िल्मों के अलावा रामायण, श्री कृष्ण और जय हनुमान जैसे टीवी सीरियलों में भी देखा है। रविंद्र जैन दुनिया भर में घूमे हैं। उन्हें कई पदक व पुरस्कार मिले हैं। उनकी काबिलियत को देखते हुए लोग आज उन्हें संगीत ज्ञानेश्वर तथा संगीत सम्राट तक कहते हैं। संगीत के क्षेत्र में उनका योगदान चिरकाल तक याद रहेगा।
शुक्रिया Om ji for giving us this wonderful profile of Ravindra Jain. आपको याद होगा दोस्तों कि योगेश कुमार शुक्ला ने कुछ ही दिन पहले हमें रिक्वेस्ट की थी कि जेनेटिक आई डिसऑर्डर के बारे में हम एडवाइस सेक्शन में उन्हें कुछ बताएँ।
जी, हमें खूब याद है और बढ़िया बात यह है कि ये काम अंजाम देने के लिए हमने डॉक्टर गौरव कक्कड़ से संपर्क किया। डॉक्टर कक्कड़ दिल्ली के एक चैरिटेबल आई हॉस्पिटल में कंसल्टेंट हैं। Doctor Kakkar, genetic eye disorder कितनी आम है?
ये जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं बहुत ही रेयर है। फॉर एग्जांपल अगर आपके 50 बच्चे होते हैं तो द चांसेस है कि आप सिर्फ एक में ही ये जेनेटिक प्रॉब्लम होते हैं, तो उसका परसेंटेज रफली एक या दो परसेंट ही है।
जरा और डिटेल में बताइए कि कौन कौन सी बीमारियाँ जेनेटिक होती हैं? क्या ये आँखों की दूसरी बीमारियों से मुख्तलिफ़ यानी अलग होती हैं?
कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जैसे कैटरैक्ट भी हो सकता है, सफ़ेद मोतिया बच्चों में ग्लोकोमा भी हो सकता है, आ, काला मोतिया, पीछे के पर्दे में कमज़ोरी जो होती है जिसमें रात को बहुत कम दिखता है उसको बोलते हैं रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा। और एक जो सीरियस बीमारी है जो जो ट्यूमर के जैसा है, जो ट्यूमर ही है एक्चुअली, उसको रेटिनोब्लास्टोमा बोलते हैं। द फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये जो प्रॉब्लम्स है, ये डिजीज़ेस है, ये बच्चों को पैदाइशी होता है और जो एडल्ट्स में थोड़ी देर के बाद होता है।
तो क्या ऐसे डिसऑर्डर्स का कोई इलाज है?
ट्रीटमेंट है, बट इसको अगर क्योर के हिसाब से मानेंगे तो क्योर नहीं है, पर जो प्रॉब्लम्स है उसको हम डेफिनेटली कम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर बच्चे को सफ़ेद मोतिया है, कैटरैक्ट है, उसको सर्जरी द्वारा ठीक कर सकते हैं। सर्जरी करके चश्मे या आंख के अंदर लेंस डाल के नज़र बढ़ाने की कोशिश कर सकते हैं। नंबर टू, ग्लोकोमा अगर है या काला मोतिया है बच्चे को तो उसको ऑपरेशन द्वारा आंख का प्रेशर कंट्रोल करके नचर नज़र जो है बचा सकते हैं।
तीन, अगर ट्यूमर्स हैं तो उनको दवाइयों, कीमोथेरेपी देखें जो और लेज़र द्वारा ट्यूमर्स को कंट्रोल कर सकते हैं, उसको कम कर सकते हैं।
डॉक्टर कक्कड़, इनका इलाज कितनी उम्र में शुरू किया जा सकता है?
ये जो इलाज है एज सून एज डायग्नोज किया जाता है तुरंत ही करते हैं। अगर बच्चे को मोतिया है तो तुरंत ही जैसे डायग्नोज हो जाए और बच्चा एनेस्थीसिया के लिए फिट हो जाए तो उसको आ, मोतिया का ऑपरेशन कर सकते हैं। जो ट्यूमर्स हैं वो थोड़े दिन बाद पता लगता है, पर जैसे ही पता लग जाता है उसका ट्रीटमेंट तुरंत ही शुरू हो जाना चाहिए।
और हाँ, इसी से जुड़ा हुआ है हमारा अगला सवाल कि इस इंटरवेंशन यानी इलाज से किस हद तक नजर लौट सकती है?
काफ़ी हद तक रिकवर किया जा सकता है, जो एटलीस्ट नज़र है उसको बनाए रख सकते हैं, क्योंकि बच्चों का जो नज़र है कंटिन्यूसली डेवलप होता जाता है। तो अगर हम उसको वापस लाए तो उसमें डेवलपमेंट में आसान होता है, नज़र जितनी है उतनी बन सकती है और आगे जाके बढ़ भी सकती है।
डॉक्टर कक्कड़, ये बताइए कि इनहेरिटेड आई डिसऑर्डर के शिकार इंसान के बच्चों को भी ये तकलीफ होने की कितनी संभावना है, क्या संभावनाएँ होती है?
पेरेंट्स अपने बच्चे के साथ आते हैं तो हम उनका एक डिटेल्ड हिस्ट्री लेते हैं, स्पेशली फैमिली हिस्ट्री, जिसमें हम पूरा चार्ट करते हैं कि किन लोगों को ये तकलीफ है। अगर हम उसमें दिखता है कि सिर्फ पुरुषों में, मेल मेंबर्स में ये तकलीफ है, दादा, बेटा, पोता में है, तो करीब 50% चांस है कि अगले जो जनरेशन है उनके मेल मेंबर्स में ये ये सेम जो डिजीज़ है उनको भी हो सकता है। दैट्स वन. ओके. सेकंड जो सिनेरियो है जहाँ फीमेल्स कैरियर होते हैं जिनमें दृष्टिहीन या कोई डिजीज़ नहीं होते हैं, बट उनके जो बच्चे हैं उनके अगर लड़कियाँ हों तो उनके 50% चांस है वो भी कैरियर्स बन सकते हैं, और अगर लड़के हैं तो 50% चांस है उनको कोई आंखों का प्रॉब्लम हो सकता है। तीसरा सिनेरियो ये है कि अगर माँ बाप ने विद इन द फैमिली अपने कज़न से शादी किया है और उनका पहला बच्चा दृष्टिहीन है जेनेटिक डिसऑर्डर की वजह से, तो उनका 25% चांस है कि उनका जो दूसरा बच्चा हो वो भी सेम प्रॉब्लम का शिकार हो सकता है।
अच्छा, हमारे लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि क्या हम इन आई डिसऑर्डर्स को अपने बच्चों तक जाने से किसी भी तरह रोक सकते हैं?
जो सबसे बड़ी चीज़ है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि जैसे कुछ देश में कई हिस्सों में ये रिवाज रहता है कि वो विद इन द फैमिली शादी करें, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर विद इन द फैमिली और कज़न्स में शादी करने से चांसेस बढ़ते हैं कि ये जेनेटिक डिसऑर्डर्स बाहर आ जाते हैं। तो एज फार एज पॉसिबल इसको अवॉइड करना चाहिए within the same region but not within the family. Family के बाहर शादी करना बहुत ज़रूरी है to prevent these genetic disorders. और uh, इसके अलावा काफ़ी रिसर्च हो रहा है in terms of gene therapy, जो अगर uh, जिसमें अगर कोई डिफेक्टिव जीन है उसको सही कैसे करना है, और एनालिसिस uh, जिसमें हम पहले से ही पता कर सकते हैं कि ये जेनेटिक प्रॉब्लम्स बच्चों में होगी या नहीं होगी, आइज़ के प्रॉब्लम्स होगी या नहीं होगी, और अगर होगी तो कौन से टाइप की होगी, और अगर उसका कुछ कर सकते हैं। इसमें रिसर्च ये सिर्फ अभी स्टिल सिर्फ ये रिसर्च स्टेज में है, उसको रियलिटी में या प्रैक्टिस में आने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा।
अगर आप दृष्टिहीनता के बारे में हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या कोई खास जानकारी हमें देना चाहते हैं तो zero nine eight nine six triple zero triple five और हरियाणा से nine eight nine six triple zero triple five पर कॉल करें।
Doctor Gaurav Kakkar genetic eye disorders के बारे में बता रहे थे हमें। अगर आप भी किसी विशेष संबंध में जानकारी पाना चाहते हैं तो हमें बताइए, ज़रूर बताइए, ताकि हम इस सेगमेंट के ज़रिए से आपकी मदद कर सकें। अरशद, जानते हो कि खुशी की खास खूबी क्या है?
जी हाँ, सिवाय इसके और क्या हो सकती है कि हम दोनों खुश रहते।
अरे वाह जनाब, खुशी जो है ना, it defies the law of finance. पूछो कैसे?
बताइए बताइए।
खुशी एक ऐसी चीज है जिसे आप जितना खर्च करते हैं, शेयर करते हैं, उतनी ही वो ऐड और मल्टीप्लाई होती है।
भाई वाह, बढ़िया है। <laughs> दोस्तों, इसीलिए टेक्नोलॉजी इनसाइट में हम आपको खुशी देने वाली खबरें सुनाते हैं। वाचक वर्ल्ड का पहला Indian language text to speech software है जो दोनों हिंदी और इंग्लिश टेक्स्ट रीड करता है। ये कम दाम की टेक्नोलॉजी जिसकी स्पीच खासी नॉर्मल है, भारत में इंफॉर्मेशन डिसेबिलिटी को हटाने में बड़ी कारगर साबित होगी।
विभु अग्रवाल जो प्रोलॉजिक्स के प्रेसिडेंट हैं, यही है वो कंपनी जिसने कि ये इनोवेशन किया है, मानते हैं कि इसके द्वारा शिक्षित या एनलाइटेंड लोग और शक्तिमान भारत बनाने में मदद मिलेगी। वाचक का प्रयोग फिलहाल National Association for the Blind in Delhi, Election Commission of India, Indian Railways वगैरह में शुरू हो चुका है। और हाँ, उम्मीद है कि जल्द ही वाचक को दूसरी भारतीय भाषाओं में भी ढाला जाएगा।
भाई, हम उम्मीद करते हैं कि ऐसा जल्दी हो। लीजिए, अब बारी आ गई है प्रोग्राम नंबर नौ के प्रश्न को याद दिला देने की, क्योंकि हम जानते हैं कि आप में से कई लिसनर्स जवाब जानने के लिए बेकरार बैठे होंगे।
जी हाँ, एक बढ़िया सी आईवे टी शर्ट का मामला है ना। डिसेबिलिटी राइट्स मूवमेंट के कौन से रंग हैं, ये था हमारा सवाल। What colours are used to represent the disability rights movement? And and the answer is blue and yellow.
Lock कर दिया जाए।
जी बिल्कुल।
<laughs> और विनर हैं पवन कुमार फ्रॉम ठाणे। भाई, आपको इनाम बहुत बहुत मुबारक हो। हम बहुत जल्द आपको भेज रहे हैं यहाँ से एक एक्सक्लूसिव Eyeway टी शर्ट
और हमारा आज का सवाल है approximately how many blind people live in India यानी कि भारत में तकरीबन कितने दृष्टिहीन लोग हैं?
हमें इस सवाल का जवाब इस पते पर लिख भेजिए।
ये है हमारा address Eyeway radio contest SCORE foundation PO box 3903 New Delhi 49।
पंद्रह दिनों के अंदर अंदर तक हमें आपका जवाब मिल जाना चाहिए, क्योंकि उन्हीं सही उत्तर के आधार पर हम उनका लकी ड्रॉ निकालेंगे और पाँच लकी विजेताओं को मिलेगा एक स्पेशल Eyeway टी शर्ट बहुत ज़रूरी बात जो आपसे करनी है, भाई हम ये चाहते हैं कि आपका पार्टिसिपेशन, आपका सहयोग हमें हमेशा मिलता रहे। हम चाहेंगे कि आप अपनी समस्याएँ, चाहे वो लीगल हों, मेडिकल हों, अधिकारों से संबंधित रखती हों, रोज़गार या शिक्षा के बारे में हो, किसी भी तरह की समस्या जो ब्लाइंडनेस से संबंधित हो तो zero nine eight nine six triple zero triple five और हरियाणा से nine eight nine six triple zero triple five पर कॉल करें।
या हमारी ईमेल आईडी भी नोट कर लें radio at Eyeway E Y E W A Y Eyeway dot O R G पर लिखें। और हाँ, हमारा पोस्टल एड्रेस ज़रूर नोट कर लें। ये है Eyeway radio programme SCORE foundation PO box 3903 New Delhi 49। एक बार फिर वक्त आ गया आपसे विदा लेने का।
जी हाँ, एक बार फिर मिलेंगे आपसे इसी वक्त इसी फ्रीक्वेंसी पर अगले सप्ताह। तब तक के लिए अरशद इकबाल,
और सलीमा रजा को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज।
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan. Eyeway
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता थे स्कोर फाउंडेशन और राजीव गांधी फाउंडेशन।
ये है रोशनी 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 का कारवां रोशनी। Eyeway ये है रोशनी का कारवां।